देखो तो साइं, तियोहार आते ही गाउं की रौनक कितनी बढ़ जाती है और कलकातियोहार तो घर-घर में मनाया जाने वाना है वाटपूर्नी माजो है बाइजमा, परिवार को एक साथ खुशिया मनाने की प्रेणा देते हैं हमारे त्योखार लेकिन कुछ लोग इन खुशियों से वन्चित रह जाते है मना जाते है हर समय अकेला और उदास रहता है यह त्योहार में तो उसे और भी बुरा लगता होगा ना खासकर ऐसा त्योहार जिसमें पती-पत्मी के अटूट रिष्टे के लिए पूजा की जाती है परिवार को अक्षुन रखने के लिए कामना की जाती है अपने आसपास ऐसा खुशी भरा पारिवारिक माहुल देखकर इसका मन कचोटता होगा ना साइं बेचारे के नसीम में तो शिरत्था और सबुरी बाइजम हम अपने मन में कितना भी घुसा या नाराजगी पालके चाहे सबसे कितनी भी दूरियां बना लें ये जरूरी तो नहीं कि हालाथ हमेशा एक जैसे ही रहेंगे जिनके नाम मात्र से ही समुद्र में पत्थर तैरने लगते हैं सेतु बन जाता है उनकी मरसी से इस जीवन रुपी समुद्र की दूरियां भी मिठ सकती है अधूरा जीवन परिपूर्ण हो सकता है साई बस कुलकरनी सरकार बस अब मैं सब कुछ अपने तरीके से सुल जाओंगा तो जाओ यहां से मेरा समय क्यों नश्ट कर रहे हो और मैं भी देखना चाहता हूँ मेरी साहियता के बिना तुम क्या कर पाते हो और एक बात कान खोल कर सुल लओ शिगर ही तुमारा यह अहंकार तूटेगा और तुम्हें मेरी साहियता लेनी ही पड़ेगी अर्यों चलो गाता तुम दोनों के करण यह दो कोड़ी का आदमी मुझे इतना कुद सुना के गया गदे भी काम आते हैं पर तुम दोनों उनसे भी गये कुद्रे निकले अब भी इस इक्षण मैं तुम दोनों को नौकरी से निकलता हूँ अपना बोरिया भिस्तारा बांदो और निकल जाओ शिरडी से तोबारा मुझे तुमारी सुरत दिखने नहीं चाहिए मेरे आदेश की अवहे ना करने का प्रिणाम जानते हो ना हाँ और शिरडी छोडने के लिए तुम्हारे पास आज रात तक का समझ है समझें हरी ओं हरी हो हरी हो हरी हो हरी हो प्रतमेश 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 मौसी हुश रहो कब आई अभी अभी मौसी और मैं इसे घर से यहां ले आया अच्छा किया साइं ये प्रतमेश है मेरी चैचेरी बहन का बीता प्रणाम साइं राम जी भला करें राम जी भला करें आउ प्रतमेश अंदर चल के बाते करते हैं प्रतमेश साइं ने तुम्हारा हाथ ठाम लिया है मतलब तुम पार लग गए अब तुम्हें चिंता करने की कोई जरुरत नहीं है साइं जिस पर महरबान हुआ देर सवेर उसका कल्यान होना निश्चित में चलो ओम साइ ओम साइ ओम सायओ तुम्हार निश्चित ने दूपलकता दुम्हारा था स्रागल आ गहां तु कि को चलो हात मुंदोले खाना तैयार हुआ है रागल क्या हुआ तुझे कुछ नहीं कैसा लड़का है ये जब देखो मू लड़का है रहता है कोई कमी नहीं है इसे फिर भी कभी खुश नहीं नजर आता है ये पता है साइं प्रथमेश बहुत ही काबिल और होनहार लड़का है हम सब की उम्मीदे जोड़ी हुई है इससे बच्पन से बहुत होशियार है तब से हम लोगों ने इससे उम्मीदे लगा ले है कि एक ना एक दिन ये हमारे खांदान का नाम रौशन करेगा क्या हूआ प्रथमेश क्या तुम मुझे कुछ बताना चाहते हो कोई बात नहीं जब मन करे तब बता देना बस एक बात याद रखना अगर मन में वेदना है तो उसे वक्त रहते प्रकट कर देना चाहिए वेदना अगर मन में दबी रही तो उसे जहर बनते देर नहीं लगते नहीं साही ऐसी कोई बात नहीं प्रणा जहीं कोई वेदना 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 येदना कर दो कर देना अजब भात वेदना अजब पर्णा झाल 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 समलखर, एक दम समलखर सुनो, इस गाओं में लगवग हर कोई इस वकीर का चमचा है किसी को शक ना होने पाए कि हम उस वकीर का पीछा कर रहे हैं ठीक, समझ गए? तुम लोग आगे चलो, हम लोग तुम्हारी बिल्ग को पीछे पीछे होंगे और याद रखना, तुम लोगों को सिर्फ संकीत करना है पता है ना कब? आगे बढ़ो भीक्षाम देही पर नाम साई राम जी भला करें माई, आज मुझे कुछ और चाहिए क्या साई? बटपुजा का धागा चाहिए मिलेगा? जरूर मिलेगा साई अभी लाई लीजे साई अभी लाई अभी लाई गहां जा रहा है वो? उस घर से धागा लेने के बाद उसने किसी से बेक्षा भी नहीं मांगी है वो नहों किसी खास जगा जा रहा होगा जाहें इसने पैसे छपा के रख्या होंगे मुझे लगता है बहुत जल्द सबूत के खरीब महुशने वाले हम इसका बीचाय से जाड़ी रखेंगे आजाओ मुझे लगता है मुझे लगता है कि हम उस जगा के पास पहुच चुके हैं जहां उसने पैसे छुपा हैं चलो क्या हुआ रूप क्यों गए अभी हमने तै किया था कि हम उसका लगतार पिछा करेंगे मुझे बता है हमने क्या तै किया था एक वर मैंने क्या दिया आगे नहीं जाना तो नहीं जाना है अंधर कुछ नहीं है चलो वापिस लेकिन ये फखीर बहुत ही शातिर किसम का इंसान है और कुछ नहीं ये हमारा समय बर्बाद कर रहा है और वेसे भी उस पर नज़र रखने के लिए हमारे आदमी उसका पीछा कर रहे हैं कुछ होगा तो पता चल जाएगा हमें कब तक सच्चा इसे भागोंगे चखलना रहा है आज नहीं तो कल सच का सामना करना ही है क्या वाद है बरतानेश तुम खा नहीं रहा है भूख नहीं है दादा पताने पर मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि जैसे तुम्हें कोई चिंता सता रही है नहीं दादा ऐसी कोई बात नहीं देखो सच सच बताना परतानेश गर में सब ठीक तो है ना मौसा जी के साथ तुम्हारी बनती है या नहीं क्या आभी पीच अखड़ते रहते हो किसी काम के नहीं हो तुम एक पैसा कमाने की अकल नहीं ना कुछ सीखा ना कुछ हासिल किये जिंदगी में तुम्हारी उमुर में लड़के पिता का हाथ बटाते हैं लेकिन तुम तुम जो काम करने जाते हो उसमें लुक्सान कर रहा कि ही आते हो मेरा खाना हो गया दादा मैं बाहर टहल के आता हूँ यहां खड़े होकर तिर्फ अपना वक्त बर्बाद कर रहे हो तुम्हारी इस घर से तुम्हें कभी विक्षा नहीं मिलेगी मैं कुछ मांगने नहीं तुम्हें देने आया हूँ यह लोग गुदु भाई तुम्हारे कामा है का कलवट पूर निमा है न नहीं गुदु भाई आए ऐसी गलती मत करना यह महज धागा नहीं है रिष्टा है नहीं मानती मैं उस रिष्टे को और नहीं इस धागे को नहीं सुननी है मुझे तुम्हारी बखवास अच्छा बिलकुन नहीं मानती कोई फर्त नहीं पड़ेगा तुम्हें तुम जाते हो या नहीं? मैं तो चला जाओंगा. लेकिन क्या वो यादे ही इतनी आसानी से चली जाएंगे? नहीं न. रिष्टे भी ऐसे ही होते हैं. इन्हें भेंका नहीं. निभाया जाता है. क्यों मुझे परेशान कर रहे हो? और सब मुझे पर की उंगली उठाते हैं? ताली एक हाथ से नहीं बसी. रिष्टे तब निभाय जाते हैं? जब पती पती में एक दूसरे की जरूरत को पूरा करने की काविलियत हो. जरूरत जायस भी तो होनी चाहिए. तुम कौन होते हो तैक करने वाले? की आदायस है? और क्या नहीं? काववले तुम्हे भगवान मानते होगे? इसका मतलब ये नहीं कि तुम्हे अधिकार मिल गया मेरे जिवन में दखल देने का? और सुन लो, कोई जरूरत वलत नहीं थी. मैंने सिर्फ वही मांगा, जो मेरा हक था, और वो नहीं दे पाए मुझे. दोश सिर्फ उनका था. पती के रूप में असफल रहे वो. बोदु बई, इसलिए आपने गयस्ती छोड़ती? सफलता असफलता तो एक सिक्के के दो पहलूं है. किसे इंसान के लिए ये आवश्यक नहीं, कि उसे हर बार सफलता ही हाथ लगे. खैर, सबका अपना दृष्टिकोण होता है. ये तुम्हारा दृष्टिकोण है, तो यही सही. लेकिन क्या तुम अपने दिल पर हाथ रख कर कह सकती हो? कि कभी तुमने किसी अच्छी चीज की सराना की? और उन सबका अंतिता परिणाम क्या निकला? क्या सबको छोड़ाने के बाद कुछ भी अच्छा हुआ? क्या तुमने कभी अपने बेटे की आखों में देखा है? क्या वो खुश है? और वागई में तुम खुश हो? क्यू बार बार उसी बात को छेड़ते रहते हो? जिन बातों को मैं बूलना चाती हूँ, तुम उननी बातों को याद दिला रहे हो क्यू मेरे जक्म को कुरेद रहे हो तुझ मुझे अकेला, क्यों नहीं छोड़ ज़ज़े? क्या वह बटी? ले जाओ यहां से बाबा, बाबा ऐसे कह दो मेरी जिंदगी पर देना बंद कर दे राइगो, इसे अंदर ले जा मैं तुझे आखरी छेतामी दे रहा हूं फखीर मेरे घर की चोखट में आना बंद कर दे मेरी बेटी को परिशान करना बंद कर दे वरने मुझसे बुरा कोई नहीं होगा एक जेतावनी तो राम जी भी आपको दे रहे हैं गंगा राम जी अपनी बेटी को समझाईए क्योंकि आप उसे जितना सही ढंक से समझा पाएंगे शायद कोई और नहीं समझा पाएगा और आपके जितना जी में आएं उतना जूट आप मुझसे बोल सकते हैं लेकिन आप भी ये जानते हैं कि बेटी की चिंता आपको रात में जगाए रखती है तेरी हिंबत कैसे हुई मेरे पारिवारी के बागले में बोलने की और क्या कहना है तेरा कि मैं एक गुरा पिता हूँ मुझे नहीं पता कि मेरी बेटी के लिए अच्छा क्या है तुछ से ज्यादा चिंता है मुझे उसकी तुछ से ज्यादा संजाया है मैंने उसे अब अगर वो नहीं जाना चाहती है तो तुझे क्या पड़ी है मैं तो केवल एक शादी शुदा स्थ्री को ऐसी गलती करने से रोकना चाहता हूँ जो उसकी जिन्दगी बरबाद कर देगी मैं एक जवान लड़के को थोड़ी उमीद देना चाहता हूँ एक पिता को चैन की में सोने में मदद करना चाहता हूँ लेकिन ये सब मैं बिना आप की मदद की नहीं कर सकता